Class seventh pairs of lines, रेखाओं का युग्म। हम यहाँ पर रेखाओं के बारे में पढ़ेंगे। आप जानते हैं, आपने पहले क्लास में पढ़ा हुआ है कि जब कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को किन बिंदु पर काटती हैं, यानी कि मान लीजिए यहाँ पर दो रेखाएं हैं, ये रेखा है ए बी और ये रेखा है मान लीजिए क्या सी डी। जब रेखा ए बी और सी डी किसी पॉइंट पर एक दूसरे को काट रही हैं तो इन रेखाओं को बोलते हैं हम क्या, प्रतिच्छेदीय रेखाएं, यानी कि इंटरसेक्टिंग लाइंस। यहाँ पे line A B and line C D दोनों लाइंस क्या करनी है एक दूसरे को इस पॉइंट पे, माना इस पॉइंट का नाम पॉइंट पी है, मान लीजिए रेखा A B line line A B और लाइन सी डी एक दूसरे को पॉइंट पी पर इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो हम यहाँ पर ये कहते हैं कि लाइन ए बी और लाइन सी डी दोनों क्या है, इंटरसेक्टिंग लाइन है, यानी प्रतिच्छेदीय रेखाएं हैं, और दोनों का इंटरसेक्ट इंटरसेक्टिंग ऑफ पॉइंट कौन सा है, पी पॉइंट है, यानी कि ए बी और सी डी दोनों रेखाएं प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं और पी क्या प्रतिच्छेदी बिंदु है, यानी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्टिंग है। तो हम यहाँ पर जब दो रेखाएं एक दूसरे को किसी पॉइंट पर काटती हैं, इन्हें बोलते हैं प्रतिच्छेदी रेखाएं। क्या बोलते हैं, इंटरसेक्टिंग लाइंस, इन्हें हम कहते हैं इंटरसेक्टिंग लाइंस कहते हैं। और आपने एक चीज़ और सुनी होगी, पैरेलल लाइंस। कैसे, यहाँ पे देखिए, मान लीजिए कोई यहाँ पर ये रेखा ये है और एक दूसरी रेखा ये है। आ, मैंने आपको ये बात समझा रखा है, क्लास सिक्स में भी आपने पढ़ा हुआ है ये, कि जब दो रेखाएं इस प्रकार से होती हैं, इनके बीच की दूरी हमेशा क्या होती है, बराबर होती है। यानी कि जब दो रेखाएं इस प्रकार से होती हैं, इनके सिरे आपस में कभी मिलते नहीं हैं। इन रेखाओं को हम कितना आगे बढ़ाएं, कितना आगे बढ़ाएं, यहाँ से यहाँ से, या हम यहाँ से कितना आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इनके सिरे आपस में कभी मिलते नहीं हैं। यानी कि बीच के इन दोनों रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा क्या होती है, बराबर होती है। इन्हें बोलते हैं हम क्या, पैरेलल लाइंस, यानी कि समांतर रेखाएं, माना जो हमेशा समान अंतर पे चलती हैं। और ये दो रेखाएं क्या हो जाती हैं, मिल जाती हैं। तो जब दो रेखाएं एक दूसरे को मिल करके काट देती हैं, उन्हें बोलते हैं इंटरसेक्टिंग लाइन। और जब दो रेखाएं क्या होती हैं, आपस में कभी नहीं मिलती हैं, यानी कि उनके बीच की दूरी हमेशा क्या होती है, बराबर होती है। हमें कितना भी आगे बढ़ाएंगे, यहाँ से आगे बढ़ाएंगे, दूसरी को भी हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन उनके सिरे आपस में कभी भी नहीं मिलेंगे, उन्हें बोलते हैं समांतर रेखाएं या पैरेलल लाइंस। तो intersecting lines and parallel lines, प्रतिच्छेदी रेखाएं और समांतर रेखाएं। अब हम पढ़ेंगे इनके बारे में कुछ नियम। मान लीजिए यहाँ पे दो रेखाएं, फिर से हम यही कह रहे हैं, माना मान लीजिए यहाँ पर एक तल में दो रेखाएं इस प्रकार से हैं। अभी फिलहाल आप उन्हें समांतर मानिए चाहे न मानिए। मान लीजिए यहाँ पर दो रेखाएं हैं, इस रेखा का नाम है, रेखा कौन सी है, ये ए बी है, और रेखाएं क्या हैं, ये सी डी हैं। अब देखिए, अगर इन दोनों रेखाओं के बीच का अंतर हमेशा समान है, अगर आप ये मानते हैं इन दोनों रेखाओं के बीच का अंतर हमेशा क्या है, समान है, और इन दोनों रेखाओं को ए बी रेखा और रेखा सी डी को हम कितना आगे बढ़ाएंगे, इनके सिरे आपस में नहीं मिलते हैं कभी भी नहीं, कितना आगे बढ़ाने पर तो दोनों रेखाएं क्या होंगी, पैरेलल लाइन होंगी, यानी कि समांतर रेखाएं होंगी। अगर दोनों रेखाएं आपस में कहीं ना कहीं मिल रही हैं तो वो रेखाएं समांतर नहीं होंगी, वो रेखाएं क्या होंगी, इंटरसेप्टिंग लाइन, इंटरसेप्टिंग लाइन्स होंगी, क्योंकि वो कहीं ना कहीं पर एक दूसरे को क्या करेंगे, काट देंगी। तो बहरहाल ये ए बी और रेखा सी डी जो भी रेखाएं हैं हम उनको अलग रखते हैं। फिलहाल एक बार हम यहाँ पर मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि रेखा ए बी है, रेखा सी डी है, तो मैं अब आपको पढ़ा रहा हूँ टॉपिक कि दो रेखाएं इस प्रकार से हैं और मान लो ये इन दो रेखाओं को एक और रेखा इस प्रकार से काट रही है, इन दो रेखाओं को जो है, ये रेखाएं जो ए बी सी डी है, इन्हें एक अन्य रेखा, मान लीजिए रेखा का नाम क्या है, पी क्यू है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि जो है ए बी और सी डी को दो एक कोई रेखा पी क्यू इस प्रकार से काट रही है। तो आप देख रहे होंगे इस पी क्यू को हम कहते हैं ट्रांसवर्सल लाइन। ए बी और सी डी दो रेखाएं हुई, मान लीजिए ए बी और सी डी दो क्या है, समांतर रेखाएं मान लीजिए, या समांतर रेखाएं मत मानिए फिलहाल, समांतर हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती हैं। अभी मैं आपको समांतर की ही बात नहीं कर रहा हूँ। कोई भी दो रेखाएं हैं ए बी और सी डी, कोई भी दो लाइन्स हैं और उनके ऊपर से कोई अन्य रेखा आ रही है, वो रेखा कौन सी है, पी क्यू। तो उनके ऊपर एक रेखा और घिर रही है, वो पी क्यू है। तो हम इस पी क्यू को कहते हैं क्या, ट्रांसवर्सल लाइन या तिर्यक रेखा, ट्रांसवर्सल लाइन। तो ये मैं पी क्यू है, एक ट्रांसवर्सल लाइन है। तो जब भी दो रेखाओं को कोई रेखा इस प्रकार से काटती है या प्रच्छेद करती है, तो आप देख रहे होंगे ये ए बी रेखा को ये यहाँ पर काट रही है, इस पॉइंट पर काट रही है, जबकि सी डी को वो इस पॉइंट पर काट रही है। तो ए बी को उसने इस पॉइंट पर काट दिया, सी डी को उसने इस पॉइंट पर क्या कर दिया, इस ट्रांसवर्सल लाइन ने क्या कर दिया, काट दिया है। तो आप देख रहे हो यहाँ पर बनते हैं पूरे आठ कोण। कैसे, चार कोण यहाँ बनते हैं, ये कोण एक मान लीजिए पहला कोण है, ये कोण नंबर क्या दो है, ये एंगल नंबर क्या है थ्री है, एंगल नंबर क्या है फोर है, एक दो तीन चार, यहाँ पर बनते हैं चार कोण। और उसी प्रकार से चार कोण यहाँ ही बनते हैं। ये एंगल नंबर क्या है फाइव है, एंगल नंबर सिक्स है, ये क्या है सेवन और ये क्या है एट है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर चार चार आठ कोण बन रहे हैं, चार कोण यहाँ बन रहे हैं और चार कोण क्या यहाँ बन रहे हैं, पूरे आठ कोण बन रहे हैं। तो कोण एक दो तीन चार, कोण पाँच छः सात और क्या आठ। तो फिर से वही कि यहाँ पर रेखा ए बी और सी डी को कोई ट्रांसवर्सल लाइन पी क्यू काट रही है, तो चार कोण बनते हैं यहाँ पे, चार कोण बनते हैं यहाँ पे। तो आपको आप जानते हैं कि एंगल वन और एंगल थ्री आपस में क्या है, शीर्षाभिमुख कोण है, यानी वर्टिकली अपोजिट एंगल है। आपने इसके बारे में काफी इससे पहले कुछ पहले कुछ पहले पढ़ा हुआ है। जैसे यहाँ पर एंगल टू और एंगल फोर दोनों क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल या शीर्षाभिमुख कोण है। वैसे यहाँ पर एंगल फाइव और एंगल सेवन आपस में शीर्षाभिमुख कोण है, एंगल सिक्स और एंगल एट भी क्या है, शीर्षाभिमुख कोण है, या हम कहें वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं। क्यों, जब दो रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं तो आमने सामने जो कोण बनते हैं उन्हें बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो हमने ये पहले पढ़ रखा है, लेकिन हम आज आपको पढ़ाएंगे कि जब दो रेखाएं हैं इस प्रकार से हैं, उन्हें कोई ट्रांसवर्सल लाइन क्या करती है, काटती है। चार कोण यहाँ बनते हैं, चार कोण यहाँ बनते हैं। तो हमें आपको आपको छानना है, हमें आपको पहचानना सिखाना है आज corresponding angles on and alternate angles. और करस्पॉन्डिंग एंगल्स किन्हें कहते हैं, अल्टरनेट एंगल किन्हें कहते हैं। आप देखिए, पहले हम बात करेंगे करस्पॉन्डिंग एंगल्स की, यानी कि संगत कोणों की। तो संगत कोण किन्हें कहते हैं, देखिए संगत कोणों की पहचान ये होती है कि संगत कोण हमेशा एक दिशा में बनते हैं। संगत कोण हमेशा एक ही दिशा में बनते हैं। कैसे, हम बात करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे एंगल नंबर वन से। तो देखिए एंगल वन ये है, ये कोण पहला है। तो कोण देखिए संगत कोण हमेशा एक ही एक ही साइड बनते हैं, यानी कि एक ही डायरेक्शन में बनते हैं। मीन्स देखिए जब यहाँ पर कोई बिंदु है, ये कोई पॉइंट है, यहाँ पर ए बी को ये ट्रांसवर्सल लाइन काट रही है, तो इस पॉइंट को देखिए, और सी डी को ये ट्रांसवर्सल लाइन काट रही है, तो इस पॉइंट को क्या देखिए, तो हम देख पा रहे हैं कि जो है जिस डायरेक्शन में एंगल वन बन रहा है उसी डायरेक्शन में एंगल फाइव भी बन रहा है, क्योंकि जहां पर ये पॉइंट काट रहे हैं यहाँ पर इस पॉइंट के इस ओर एंगल वन है और इस पॉइंट के ठीक उसी ओर जैसा पॉइंट यहाँ पर है वैसे पॉइंट यहाँ पर भी है, उसी डायरेक्शन में या उसी दिशा में हम कहेंगे एंगल फाइव भी बन रहा है। तो एंगल वन और एंगल फाइव दोनों किस हम कहेंगे, एंगल वन और एंगल फाइव क्या है, दोनों कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हैं। या हम ये कहेंगे कोण एक और कोण दो, कोण एक और कोण पांच, सॉरी पांच है ये। एंगल वन और एंगल फाइव दोनों क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल हैं। यानी हम ये कहेंगे कि angle one and angle five दोनों के दोनों क्या हैं, संगत कोण है। इन्हें हम हिंदी में कहते हैं संगत कोण। तो कोण एक और कोण पांच संगत कोण इसलिए हैं क्योंकि दोनों की डायरेक्शन क्या है, एक ही है। डायरेक्शन मीन्स होता है दिशा, यानी कि जब दोनों कोण, एक कोण यहाँ से लेंगे हम और एक कोण हम यहाँ से लेंगे, एक कोण यहाँ ऊपर वाले में पॉइंट में, एक कोण यहाँ नीचे वाले पॉइंट में। तो जब दोनों कोणों की डायरेक्शन एक ही हो, दिशा एक ही हो, एक दिशा में बन रहे हो, उन्हें बोलते हैं हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल या संगत कोण। तो देखिए यहाँ पर देखिए हम एंगल वन से हम स्टार्ट कर रहे थे, तो एंगल वन ये है, एंगल वन इस दिशा में बन रहा है और उसी दिशा में यहाँ पे एंगल फाइव बन रहा है। तो हम ये कहते हैं angle one and and angle five, ये दोनों क्या हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल हैं, या हम कहेंगे संगत कोण है। अब देखिए हमने एंगल वन एंगल फाइव कह दिया, अब एंगल टू आता है। अब देखिए कोण दो कहाँ है, इस तरफ बन रहा है। तो देखिए कोण दो जिस डायरेक्शन में बन रहा है उसी डायरेक्शन में यहाँ पे कोण कौन बन रहा है, छह बन रहा है, उसी डायरेक्शन में, उसी दिशा में, उसी के साथ साथ, संगत में साथ साथ। तो एंगल टू जिस डायरेक्शन में बन रहा है उसी डायरेक्शन में यहाँ नीचे एंगल सिक्स बन रहा है। तो हम ये भी कहेंगे angle two and angle six, angle two and angle six, ये दोनों के दोनों क्या है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, यानी कि संगत कोण है। यानी कि कोण दो का संगत कोण कोण छह है और कोण छह का संगत कोण कोण दो भी है। जैसे कोण एक का करस्पॉन्डिंग एंगल कोण पांच है तो कोण पांच का करस्पॉन्डिंग एंगल कोण एक है। अब देखिए एक का हमने कर दिया, दो का कर दिया, अब तीन की बारी है। एंगल थ्री, एंगल थ्री का जो है करस्पॉन्डिंग एंगल कौन सा होगा, एंगल सेवन होगा। क्यों होगा, क्योंकि एंगल थ्री एंगल सेवन एक ही डायरेक्शन में है। जो डायरेक्शन एंगल सेवन की है, मतलब जिस तरफ इसका मुंह है, इसका फेस जिस तरफ है उसी तरफ फेस एंगल सेवन का भी है। तो कोण तीन और कोण सात दोनों भी क्या होंगे, एक पेयर ये भी आ गया करस्पॉन्डिंग एंगल्स का। तो हम यहाँ भी ये कहेंगे angle angle three and angle seven, तो ये आ गया angle three and angle seven. और लास्ट एंगल फोर, कोण चार किस दिशा में बन रहा है, देखिए कोण चार का फेस किस तरफ है, उसी तरफ फेस यहाँ नीचे कोण आठ का भी है। तो कोण एंगल फोर और एंगल एट दोनों की डायरेक्शन एक ही है, दोनों की डायरेक्शन क्या है, समान है। हम ये कहेंगे angle four and angle eight, ये दोनों के दोनों क्या है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, यानी कि संगत कोण है। अब आपको कॉरस्पॉन्डिंग एंगल निकालना या उसको ढूंढना आ गया होगा समझ में। अब ऐसा एग्जांपल मैंने ग्राफ आकृतियां बना रखी है, इस, इसको भी आप देखिए कि दो रेखाएं इस प्रकार से आ रही है, ये दो रेखाएं आ रही हैं इस प्रकार से लंबवत, या लंबवत नहीं कहें तो इस पर खड़ी रेखाएं आ रही हैं, दो रेखाएं, और इन ये रेखा क्या कर रही है, काट रही है, यानी कि ये क्या है, ट्रांसवर्सल लाइन है। तो यहाँ पर कोण बन रहे हैं चार, कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी, यहाँ पे कोण बन रहे हैं चार, कोण ई, कोण एफ, कोण जी, कोण एच। तो हम यहाँ पे अगर मैं संगत कोण पहचानने के लिए तो मैं कहूँगा या कहूँगा कि आप करस्पॉन्डिंग एंगल्स को पहचानिए, तो आप कैसे पहचानेंगे, ए माना ए है तो देखिए ए का डायरेक्शन कौन सा है, जिस डायरेक्शन में ए जा रहा है उसी डायरेक्शन में कौन जा रहा है, एफ जा रहा है। देखिए उसी डायरेक्शन में, पॉइंट के इस तरफ, पॉइंट के इस तरफ। तो angle one, sorry angle A और एंगल एफ दोनों क्या हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल हैं या संगत कोण है। अब एंगल बी की बात करो, एंगल बी जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसी डायरेक्शन में एंगल ई भी जा रहा है, उसी तरफ उसका फेस भी उसी तरफ है। एंगल बी और एंगल ई एक ही तरफ देख रहे हैं, हम ये कह सकते हैं उनका फेस एक ही तरफ है, उन्हें बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल, यानी कि बी और एफ भी क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है। अब सी की बात करो, जिस तरफ सी बन रहा है उसी तरफ एंगल क्या है, एच भी बन रहा है, तो एंगल सी और एंगल एच दोनों के दोनों क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल हैं। और ऐसे ही कोण डी और कोण जी दोनों का डायरेक्शन एक ही है, तो डी और जी दोनों क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल हैं। यहाँ पे करस्पॉन्डिंग एंगल जानने के बाद हम देखेंगे अल्टरनेट एंगल्स को, यानी कि एकांतर कोणों को। यहाँ पर हमने पढ़ा संगत कोण, हम यहाँ पढ़ेंगे एकांतर कोण। तो एकांतर कोण किन्हें कहते हैं, देखिए ये संगत कोण का ठीक उल्टा होता है, यानी कि अल्टरनेट एंगल्स करस्पॉन्डिंग एंगल्स का ठीक क्या होता है, अपोजिट होता है। मैंने आपको यहाँ पर अभी समझाया है कि एंगल वन और एंगल फाइव दोनों के दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल किस लिए हैं, क्योंकि एंगल वन और एंगल फाइव क्या एक ही, एक ही डायरेक्शन में बन रहे हैं। तो इसका ठीक विलोम क्या होगा, इसका ठीक अपोजिट क्या होगा कि जैसे मैंने कहा था करस्पॉन्डिंग एंगल्स दोनों क्या बनते हैं, दोनों एक ही डायरेक्शन में बनते हैं। तो अब मैं ये कहूंगा कि अल्टरनेट एंगल्स दोनों क्या बन रहे हैं, बनते हैं, ठीक एक दूसरे की अपोजिट डायरेक्शन में बनते हैं, विपरीत दिशाओं में बनते हैं। जिस तरफ कोण एक जा रहा है ठीक उसके विपरीत, यानी यहाँ, यहाँ और एक कोण यहाँ बनेगा तो एक कोण यहाँ बनेगा, ठीक है ना। तो कैसे देखिए, कोण एक के ठीक अपोजिट कौन जा रहा है, कोण सेवन जा रहा है। सिर्फ कोण एक जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसके ठीक उल्टा या ठीक अपोजिट कोण सात बन रहा है, या उसकी डायरेक्शन ठीक उल्टी डायरेक्शन कौन किस कोण की है, कोण सात की है। तो एक और सात दोनों के दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल्स हैं, यानी कि एकांतर कोण। तो हम यहाँ लिखेंगे क्या, angle one and angle seven, angle seven आ गए। अगर आपको पहचाना नहीं आ रहा तो आपको फिर समझिए, देखिए कैसे समझाना है आपको। एंगल वन और एंगल फाइव दोनों क्या थे, करस्पॉन्डिंग एंगल थे। तो कोण एक का संगत कोण पांच था, तो जो कोण एक का जो संगत कोण है उसके ठीक पीछे आओ, यानी कि उस कोण पांच का ठीक वो देखिए आप क्या शीर्षाभिमुख कोण देखिए, या उस कोण का देखिए आप क्या वर्टिकली अपोजिट एंगल जिसे हम कहते हैं शीर्षाभिमुख कोण को। तो कोण पांच का शीर्षाभिमुख कोण कौन सा है, कोण सात है। तो कोण एक और कोण सात दोनों के दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल्स हैं। क्यों है, कोण एक और कोण पांच एक ही डायरेक्शन में बन रहे हैं, लेकिन कोण पांच का ठीक शीर्षाभिमुख कोण कोण सात है, तो इसलिए हम कहेंगे कोण एक और कोण सात दोनों क्या है, विपरीत डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो कोण एक और कोण सात दोनों क्या अल्टरनेट एंगल्स हैं, या कहेंगे हम एकांतर कोण है। अब देखिए कोण दो की बात कीजिए, कोण दो का संगत कोण कोण छह था, यानी कि ये वाला जो पहले पढ़ा हुआ है, कोण दो का जो करस्पॉन्डिंग एंगल था वो कोण क्या छह था। अब कोण दो का करस्पॉन्डिंग एंगल कोण छह है, तो कोण छह के ठीक पीछे आइए, यहाँ हम कहें कोण छह का जो ठीक शीर्षाभिमुख कोण देखिए तो कोण क्या बनता है, आठ बनता है। यानी कि कोण दो का संगत कोण कोण छह है, लेकिन कोण दो का जो एकांतर कोण है यानी कि जो अल्टरनेट एंगल है वो क्या है, कोण आठ है। तो angle two and angle eight दोनों अल्टरनेट एंगल इसलिए भी हम कहेंगे क्योंकि एंगल टू जिस डायरेक्शन में बन रहा है ठीक उसी की अपोजिट डायरेक्शन में क्या बन रहा है, एंगल एट बन रहा है। हम कहेंगे angle two and एंगल टू एंड एंगल क्या एट, ये दोनों भी क्या है, अल्टरनेट एंगल हैं। अब देखिए, अब एंगल थ्री की बारी आती है। कोण तीन देखिए किस तरह बन रहा है। कोण तीन जिस डायरेक्शन में बन रहा है उसी डायरेक्शन में कोण सात बन रहा था, इसलिए कोण तीन और कोण सात दोनों क्या थे, संगत कोण थे, यानी कि करस्पॉन्डिंग एंगल थे, कोण तीन और कोण सात, एंगल थ्री एंड एंगल सेवन। लेकिन एंगल थ्री के डायरेक्शन में एंगल सेवन बन रहा है, लेकिन सेवन के ठीक पीछे आओ, यानी कि सेवन का ठीक वर्टिकल अपोजिट एंगल देखिए वो फाइव है, यानी कि तीन का जो अल्टरनेट एंगल होगा वो एंगल फाइव होगा। कोण तीन का एकांतर कोण, कोण पांच, एंगल थ्री का अल्टरनेट एंगल एंगल फाइव, क्योंकि एंगल थ्री और एंगल फाइव दोनों क्या है, ठीक एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है। तो हम यहाँ पे ये कहेंगे एंगल थ्री एंड एंगल कौन सा था, एंगल थ्री, देखिए एंगल फाइव, हम लिखेंगे एंगल क्या फाइव, तो देखिए एंगल थ्री और एंगल क्या फाइव ठीक विपरीत दिशाओं में है। और उसके बाद देखिए लास्ट एंगल, एंगल फोर आता है, कोण फोर इस डायरेक्शन में है और कोण फोर का ये सेम डायरेक्शन में कौन सा है, कोण आठ है। कोण चार और कोण आठ एक डायरेक्शन में है, इसलिए कोण चार और कोण आठ क्या दोनों क्या थे, करस्पॉन्डिंग एंगल थे। अब देखिए कोण चार का करस्पॉन्डिंग एंगल कोण आठ था, अब आठ का ठीक देखिए शीर्ष में कोण को, या आठ का जो है शीर्ष में कोण कौन सा है, छः है, तो आठ का शीर्ष में कोण छः है, तो यानी कि जो चार का संगत कोण आठ था, यहाँ हम कहेंगे एंगल फोर का करस्पॉन्डिंग एंगल एंगल एट था, तो एंगल फोर का अल्टरनेट एंगल कौन सा होगा, सिक्स होगा। देखिए फोर और सिक्स दोनों क्या बन रहे हैं, ठीक अपोजिट डायरेक्शन में, विपरीत दिशाओं में, एक बनता है पूरब दूसरा बनता है पश्चिम, इस प्रकार से हम कहते हैं अपोजिट डायरेक्शन। तो एंगल फोर और एंगल सिक्स दोनों क्या है, एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में है। हम ये कहेंगे angle four and angle six दोनों के दोनों क्या है, ये भी अल्टरनेट एंगल है। तो हम यहाँ लिखेंगे एंगल फोर एंड एंगल सिक्स, तो ये भी क्या आपस में विपरीत दिशाओं में आ रहे हैं, तो ये भी दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल है, यानी कि एकांतर कोण है। तो मैंने आपको समझा दिया हम किस प्रकार से एकांतर कोणों को और संगत कोणों को पहचानते हैं। उसी फिर आप आकृति में आइए, हमने अभी इससे पहले आपको क्या समझाया था, क्या एग्जाम्पल समझाया था, यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल समझाया था। तो आपको यहाँ पर निकालना है अल्टरनेट एंगल कैसे, फिर आप बात करो ए से, एंगल ए, एंगल ए और एंगल एफ सेम डायरेक्शन में है, इसलिए एंगल ए और एंगल एफ क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है। लेकिन एंगल एफ के जो ए का, जो ए का करस्पॉन्डिंग एंगल है एफ, उसके ठीक अपोजिट में आओ, यानी कि उसके ठीक वर्टिकल अपोजिट एंगल को देखिए, वो एंगल एच है, यानी कि एंगल ए और एंगल एच दोनों क्या बनेंगे, ये अल्टरनेट एंगल आ गए। अब एंगल बी करो, एंगल बी और एंगल ई दोनों क्या थे, करस्पॉन्डिंग एंगल थे, लेकिन ई का ठीक पीछे कौन है, जी बन रहा है, तो एंगल बी और एंगल जी दोनों के दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल है, यानी कि एकांतर कोण है, क्योंकि बी और जी दोनों एंगल्स के डायरेक्शन क्या है, बिल्कुल अपोजिट है। अब बात करो एंगल सी की, एंगल सी जिस डायरेक्शन में है उसी डायरेक्शन में एंगल एच है, तो सी और एच दोनों के दोनों क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है, लेकिन सी के सी की तरफ कौन सा है, सी की डायरेक्शन में एच है, एच का ठीक जो विपरीत है, एच का ठीक जो वर्टिकल अपोजिट एंगल है वो एफ है, यानी कि सी और एफ दोनों के दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल है। और वैसे लास्ट में जो है डी, एंगल डी जिस डायरेक्शन में उसके ठीक विपरीत डायरेक्शन में कौन सा ई है, तो ए डी और ई ये दोनों के दोनों में क्या है, अल्टरनेट एंगल है। तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे किस प्रकार से हम करस्पॉन्डिंग एंगल छांटते हैं, किस प्रकार से हम अल्टरनेट एंगल छांटते हैं या ढूंढते हैं या पहचानने के हमको पहचानते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ, करस्पॉन्डिंग एंगल्स और अल्टरनेट एंगल्स के बाद मैं आपको ये समझा रहा हूँ। आप देख रहे होंगे मैंने आपको जैसा भी कहा था ए बी और सी डी दो लाइन है, इनके ऊपर जो एक ट्रांसवर्सल लाइन है वो पी क्यू है, जो उन दोनों ए बी और सी डी रेखाओं को इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर क्या कर रही है, आपस में काट रही है। तो आप देख रहे होंगे ये एक पी क्यू क्या है, एक ट्रांसवर्सल लाइन है, यहाँ में तिर्यक रेखा है, ठीक है ना। तो देखिए जो तिर्यक रेखा है उसके जो है चार कोण बन रहे हैं क्या लेफ्ट साइड में, और चार कोण बन रहे हैं क्या राइट साइड में। देखिए इस रेखा के जो है इस राइट साइड में कौन कौन से एंगल बन रहे हैं, angle one, angle four, angle five और एंगल एट। और इसी रेखा की ट्रांसवर्सल लाइन पी क्यू के लेफ्ट में कौन सा एंगल बन रहे हैं, angle two, angle three, angle six and angle seven. तो ट्रांसवर्सल लाइन पी क्यू के लेफ्ट में, राइट में, सॉरी राइट में कौन से कोण बनेंगे, कौन से कोण के मैंने, कोण एक, कोण चार, कोण पाँच, कोण आठ, और लेफ्ट में कौन से कोण के मैंने, कोण दो, कोण तीन, कोण छः और क्या कोण सात। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ, इसको भी समझना बहुत आवश्यक है कि ट्रांसवर्सल लाइन, अब देखिए फिर से आइए, इस ट्रांसवर्सल लाइन पी क्यू के राइट में कौन कौन से कोण कहे आपने, कोण एक, कोण चार, कोण पाँच, कोण आठ। लेकिन अगर मैं ये कहता हूँ कि पी क्यू के जो लेफ्ट राइट में है, कौन इन चार कोणों में से कौन से कोण इंटीरियर एरिया में है और कौन से कोण, कौन से कोण आउटर यानी कि एक्सटीरियर एरिया में है, कौन से कोण अंतः क्षेत्र में है यानी कि अंदर है, और कौन से कोण एक्सटीरियर यानी कि बाह्य क्षेत्र में है। तो अब देखेंगे इस ट्रांसवर्सल लाइन के दाईं तरफ कोण एक और कोण आठ का है बारह है यानी कि बाह्य क्षेत्र में है, और जबकि कोण चार और कोण पाँच क्या है दोनों अंतः क्षेत्र में है। तो इस पी क्यू ट्रांसवर्सल लाइन के लेफ्ट की तरफ जो भी है, सॉरी मैं इसको बारह लेफ्ट बोल रहा हूँ, राइट यानी कि दाईं तरफ, दाईं तरफ जो है कोण एक, देख कोण एक बाहर है और कोण आठ भी क्या है बाहर है, इन रेखाओं के बाहर है। कोण एक और कोण आठ क्या है बाह्य क्षेत्र में है यानी कि एक्सटीरियर एरिया में है, जबकि कोण चार और कोण पाँच दोनों क्या है इन दोनों रेखाओं के बीच में ना ये, तो कोण चार और कोण पाँच दोनों क्या है इंटीरियर एरिया में है यानी कि अंतः क्षेत्र में है। वैसे ही इसी ट्रांसवर्सल लाइन पी क्यू के देखिए लेफ्ट में यानी कि बाईं तरफ, बाईं तरफ दो, तीन, छः और सात चार कोण बन रहे हैं, इनमें से कोण तीन और कोण छः, एंगल थ्री और एंगल सिक्स क्या है इंटीरियर एरिया में है, अंतः क्षेत्र में है, जबकि कोण दो और कोण सात क्या है बाह्य क्षेत्र में है यानी कि एक्सटीरियर एरिया में है। तो ट्रांसवर्सल लाइन के दाईं तरफ राइट साइड में एंगल वन और एंगल एट एक्सटीरियर एरिया में है, जबकि एंगल फोर और एंगल फाइव क्या इंटीरियर एरिया में है, जबकि इसी के लेफ्ट साइड यानी कि बाईं तरफ कोण दो और कोण सात दोनों क्या है बाह्य क्षेत्र में है, जबकि कोण तीन और कोण छह क्या है अंतः क्षेत्र में है। तो यहाँ पर हमको समझ गए होंगे, इनको भी आप लिखेंगे कि ट्रांसवर्सल लाइन के एक तरफ कौन कौन से कोण है, अंतःकोण कोण चार कोण पाँच, बाह्य कोण कोण एक कोण आठ। वैसे इस तरफ जो है अंतःकोण कौन कौन से, बाएं तरफ तीन और छः, बाएं कोण कौन से, कोण दो और क्या कोण सात। तो ये बहुत आवश्यक है कि आप जब दो जब दो रेखाओं को कोई ट्रांसवर्स लाइन काटती है तो संगत कोण यानी करस्पॉन्डिंग एंगल्स या और एकांतर कोण यानी अल्टरनेट एंगल्स को आप क्या पहचानें और उसी ट्रांसवर्स लाइन के बाएं तरफ के अंतःकोण बाएं कोण और बाएं तरफ दाएं तरफ के भी अंतःकोण बाएं कोणों का पहचानें, क्योंकि इनको पहचान के ही हम आगे के प्रश्नों को कर पाएंगे। तो हमने आज आपको यहाँ पे किसी भी दो रेखाओं को जब कोई ट्रांसवर्स लाइन काटती है तो इस तरह कोणों को हम किस प्रकार से पहचानते हैं, किस प्रकार से हम ढूंढते हैं, मैंने आपको ये समझाया। मैं आपको एक चित्र और बना रहा हूँ, आपको इस चित्र को ढूंढ करके आपको यही काम करना है। दो दो मैं आपको काम दे रहा हूँ, दो चित्र बना रहा हूँ, यानी मैं आपको दो डायग्राम बना रहा हूँ। उन दोनों में आप क्या करेंगे, इसी प्रकार से करस्पॉन्डिंग एंगल्स और अल्टरनेट एंगल्स रफ कॉपी में छान करके लिखेंगे, या आपको फिर कॉपी में करेंगे इस काम को। आप पहले ऊपर से लिखेंगे Pairs of Lines और बाद में ये चित्र बनाएंगे और दिखाएंगे कैसे करस्पॉन्डिंग एंगल कौन कौन से हैं और अल्टरनेट एंगल कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर दो फिगर बना रहा हूँ मैं।
तो यहाँ पे दो फिगर हैं होमवर्क के लिए, आपको उन दोनों फिगरों को बना करके इस प्रकार से उनको लिखना है। इनमें करस्पॉन्डिंग एंगल कौन कौन से हैं, अल्टरनेट एंगल कौन कौन से हैं। वैसे इस फिगर नंबर दो में करस्पॉन्डिंग एंगल कौन कौन से हैं और अल्टरनेटिव एंगल, अल्टरनेटिव एंगल कौन कौन से हैं। अब करस्पॉन्डिंग एंगल और अल्टरनेट एंगल का हम प्रयोग कहाँ करते हैं, इनके क्या नियम हैं, उनको हम अगले वीडियो में अगले दिन जानेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।